नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल shorthand टीम पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से चार सौ अंठावन शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम तीन अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में सत्तर की स्पीड में, दूसरी बार में अस्सी की स्पीड में, तो तीसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग नब्बे की स्पीड में लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो सत्तर की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। आखिरकार मानहानि के मामले में दंडित राहुल गांधी की सदस्यता चली गई, क्योंकि कानून यही कहता है कि दो वर्ष या उससे अधिक की सजा पाते ही किसी विधायक सांसद की सदस्यता स्वतः समाप्त हो जाएगी। इसी के साथ कांग्रेस यह संदेश देने में जुट गई है कि राहुल गांधी को भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलने की कीमत चुकानी पड़ी। यह संदेश कितनी दूर तक जाएगा और जनता इसे किस रूप में लेगी, इसी पर निर्भर करेगा कि राहुल गांधी को जनता की सहानुभूति मिल पाती है या नहीं। कांग्रेस कुछ भी मानकर चल रही हो, उसके लिए यह माहौल बनाना आसान नहीं होगा कि राहुल गांधी भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल रहे थे, इसलिए सरकार ने छल बल से उनकी लोकसभा सदस्यता खत्म करा दी, क्योंकि सच तो यही है कि उन्हें अदालत ने मानहानि का दोषी पाया है और उनकी सदस्यता उसी तरह गई जैसे दर्जनों अन्य विधायकों और सांसदों की गई है।
इनमें लालू यादव से लेकर आजम खान तक हैं। चूँकि विभिन्न मामलों में दोषी पाए जिन विधायकों और सांसदों की सदस्यता गई है, उनमें सभी दलों और यहाँ तक कि भाजपा के नेता भी शामिल हैं। इसलिए कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों की ओर से यह प्रचारित करना आसान नहीं होगा कि केवल विपक्ष के जनप्रतिनिधियों को ही निशाना बनाया जा रहा है। यह थोथा प्रचार इसलिए और भी मुश्किल होगा क्योंकि जनता इससे भली तरह अवगत है कि राहुल गांधी की सदस्यता इसलिए गई क्योंकि वह मानहानि के मामले में दोषी पाए गए हैं। पैरा। राहुल गांधी मानहानि के दोषी इसीलिए पाए गए क्योंकि उन्होंने अपने इस कथन के लिए क्षमा मांगने से मना कर दिया कि सारे मोदी चोर क्यों होते हैं। यह ईर्ष्या और द्वेष से भरी एक अपमानजनक टिप्पणी थी। इसके लिए खेद प्रकट करने के स्थान पर राहुल कभी यह कहते हैं कि सत्य मेरा भगवान है और कभी यह कि मैं भारत की आवाज़ के लिए लड़ रहा हूँ। इस बयानबाजी का उस विषय से कोई लेना देना नहीं जिसके लिए उन्हें दंडित किया गया और जिसके कारण उनकी सदस्यता गई। उन्हें जिस मामले में कानूनी लड़ाई लड़नी चाहिए, उस पर राजनीतिक लड़ाई लड़ने की अपनी सीमाएँ हैं, क्योंकि एक तो जनता सब जानती है और दूसरे भाजपा यह बताने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली कि राहुल ने एक जाति विशेष के लोगों पर अभद्र टिप्पणी करके उनका अपमान किया था और उन्हें सजा अदालत ने सुनाई है। राहुल का अतीत भी इसकी गवाही देता है कि वह किसी के खिलाफ कुछ भी बोल देते हैं। कहना कठिन है कि उन्हें उच्चतर न्यायपालिका से राहत मिलेगी या नहीं और कांग्रेस उनकी सदस्यता खोने को राजनीतिक रूप से भुना पाएगी या नहीं, लेकिन यदि नेतागण संभल कर बोलना सीख लें तो इससे उनका और भारतीय राजनीति का हित ही होगा। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। आखिरकार मानहानि के मामले में दंडित राहुल गांधी की सदस्यता चली गई, क्योंकि कानून यही कहता है कि दो वर्ष या उससे अधिक की सजा पाते ही किसी विधायक सांसद की सदस्यता स्वतः समाप्त हो जाएगी। इसी के साथ कांग्रेस यह संदेश देने में जुट गई है कि राहुल गांधी को भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलने की कीमत चुकानी पड़ी। यह संदेश कितनी दूर तक जाएगा और जनता इसे किस रूप में लेगी, इसी पर निर्भर करेगा कि राहुल गांधी को जनता की सहानुभूति मिल पाती है या नहीं।
कांग्रेस कुछ भी मानकर चल रही हो, उसके लिए यह माहौल बनाना आसान नहीं होगा कि राहुल गांधी भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल रहे थे, इसलिए सरकार ने छल बल से उनकी लोकसभा सदस्यता खत्म करा दी, क्योंकि सच तो यही है कि उन्हें अदालत ने मानहानि का दोषी पाया है और उनकी सदस्यता उसी तरह गई जैसे दर्जनों अन्य विधायकों और सांसदों की गई है। इनमें लालू यादव से लेकर आजम खान तक हैं। चूँकि विभिन्न मामलों में दोषी पाए जिन विधायकों और सांसदों की सदस्यता गई है, उनमें सभी दलों और यहाँ तक कि भाजपा के नेता भी शामिल हैं, इसलिए कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों की ओर से यह प्रचारित करना आसान नहीं होगा कि केवल विपक्ष के जनप्रतिनिधियों को ही निशाना बनाया जा रहा है। यह थोथा प्रचार इसलिए और भी मुश्किल होगा क्योंकि जनता इससे भली तरह अवगत है कि राहुल गांधी की सदस्यता इसलिए गई क्योंकि वह मानहानि के मामले में दोषी पाए गए हैं। पैरा। राहुल गांधी मानहानि के दोषी इसीलिए पाए गए क्योंकि उन्होंने अपने इस कथन के लिए क्षमा मांगने से मना कर दिया कि सारे मोदी चोर क्यों होते हैं। यह ईर्ष्या और द्वेष से भरी एक अपमानजनक टिप्पणी थी। इसके लिए खेद प्रकट करने के स्थान पर राहुल कभी यह कहते हैं कि सत्य मेरा भगवान है और कभी यह कि मैं भारत की आवाज़ के लिए लड़ रहा हूँ।
इस बयानबाजी का उस विषय से कोई लेना देना नहीं जिसके लिए उन्हें दंडित किया गया और जिसके कारण उनकी सदस्यता गई। उन्हें जिस मामले में कानूनी लड़ाई लड़नी चाहिए उस पर राजनीतिक लड़ाई लड़ने की अपनी सीमाएँ हैं, क्योंकि एक तो जनता सब जानती है और दूसरे भाजपा यह बताने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली कि राहुल ने एक जाति विशेष के लोगों पर अभद्र टिप्पणी करके उनका अपमान किया था और उन्हें सजा अदालत ने सुनाई है। राहुल का अतीत भी इसकी गवाही देता है कि वह किसी के खिलाफ कुछ भी बोल देते हैं। कहना कठिन है कि उन्हें उच्चतर न्यायपालिका से राहत मिलेगी या नहीं और कांग्रेस उनकी सदस्यता खोने को राजनीतिक रूप से भुना पाएगी या नहीं, लेकिन यदि नेतागण संभल कर बोलना सीख लें तो इससे उनका और भारतीय राजनीति का हित ही होगा। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को तीसरी और आखिरी बार में हम लोग नब्बे की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। आखिरकार मानहानि के मामले में दंडित राहुल गांधी की सदस्यता चली गई, क्योंकि कानून यही कहता है कि दो वर्ष या उससे अधिक की सजा पाते ही किसी विधायक सांसद की सदस्यता स्वतः समाप्त हो जाएगी। इसी के साथ कांग्रेस यह संदेश देने में जुट गई है कि राहुल गांधी को भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलने की कीमत चुकानी पड़ी। यह संदेश कितनी दूर तक जाएगा और जनता इसे किस रूप में लेगी, इसी पर निर्भर करेगा कि राहुल गांधी को जनता की सहानुभूति मिल पाती है या नहीं।
कांग्रेस कुछ भी मानकर चल रही हो, उसके लिए यह माहौल बनाना आसान नहीं होगा कि राहुल गांधी भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल रहे थे, इसलिए सरकार ने छल बल से उनकी लोकसभा सदस्यता खत्म करा दी, क्योंकि सच तो यही है कि उन्हें अदालत ने मानहानि का दोषी पाया है और उनकी सदस्यता उसी तरह गई जैसे दर्जनों अन्य विधायकों और सांसदों की गई है। इनमें लालू यादव से लेकर आजम खान तक हैं। चूँकि विभिन्न मामलों में दोषी पाए जिन विधायकों और सांसदों की सदस्यता गई है, उनमें सभी दलों और यहां तक कि भाजपा के नेता भी शामिल हैं। इसलिए कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों की ओर से यह प्रचारित करना आसान नहीं होगा कि केवल विपक्ष के जनप्रतिनिधियों को ही निशाना बनाया जा रहा है। यह थोथा प्रचार इसलिए और भी मुश्किल होगा क्योंकि जनता इससे भली तरह अवगत है कि राहुल गांधी की सदस्यता इसलिए गई क्योंकि वह मानहानि के मामले में दोषी पाए गए हैं। पैरा। राहुल गांधी मानहानि के दोषी इसीलिए पाए गए क्योंकि उन्होंने अपने इस कथन के लिए क्षमा मांगने से मना कर दिया कि सारे मोदी चोर क्यों होते हैं। यह ईर्ष्या और द्वेष से भरी एक अपमानजनक टिप्पणी थी। इसके लिए खेद प्रकट करने के स्थान पर राहुल कभी यह कहते हैं कि सत्य मेरा भगवान है और कभी यह कि मैं भारत की आवाज़ के लिए लड़ रहा हूँ। इस बयानबाजी का उस विषय से कोई लेना देना नहीं जिसके लिए उन्हें दंडित किया गया और जिसके कारण उनकी सदस्यता गई।
उन्हें जिस मामले में कानूनी लड़ाई लड़नी चाहिए उस पर राजनीतिक लड़ाई लड़ने की अपनी सीमाएं हैं, क्योंकि एक तो जनता सब जानती है और दूसरे भाजपा यह बताने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली कि राहुल ने एक जाति विशेष के लोगों पर अभद्र टिप्पणी करके उनका अपमान किया था और उन्हें सजा अदालत ने सुनाई है। राहुल का अतीत भी इसकी गवाही देता है कि वह किसी के खिलाफ कुछ भी बोल देते हैं। कहना कठिन है कि उन्हें उच्चतर न्यायपालिका से राहत मिलेगी या नहीं और कांग्रेस उनकी सदस्यता खोने को राजनीतिक रूप से भुना पाएगी या नहीं, लेकिन यदि नेतागण संभल कर बोलना सीख लें तो इससे उनका और भारतीय राजनीति का हित ही होगा। स्टॉप।